तीरी बांद की भागी रथी जील में परेटकों को अंडा ओमलेट परोसने पर हंगामा शुरू हो गया जिसको लेकर संतों ने आपत्ती जताई है और दोशियों पर कारवाई की मांकी है नाराज संतों ने ओमलेट परोसने जाने को मा गंगा का अपमान बताया है बदाने की गोमोग ग्लेशवर से निकलने वाली भागी रती नदी भारत की सबसे पवित्र नदियों में से एक मानी जाती है क्योंकि इसे गंगा का जन्मिस्तान भी माना जाता है वहीं भागिरती नदी के वेग की गती का उपयोग तीरी बांद के माध्यम से बिजली उत्पादन के लिए किया जाता और यहां कई किलोमीटर लंबी जील पर राज सरकार के ओर से परेटन को बढ़ावा देने के लिए वाटर हट्स बनाए गे हैं जिनमें अंडा और अन्य प्रचवंदित खादपदार्थ परोसे जा रहे हैं हो रही है तो मेरा आपके चैनल के माध्यम से राजे सरकार से आग रहे है कि इस पर तत्काल का रवाई करें इस परकार के जो एवक्षपदार्थ हैं उसके शेवन पर प्रतिवन लगाना चाहिए अर्विन नोटियाल हमारे स्वयोगी एदिक जानकार एक लिसमक्त हमारे साथ जुड़ रहे हैं अर्विन्द होटल में अंडा परोसने से साधू संध खास दोर पर नाराज है और यह वाटर हट्स बनाए गये हैं जिसमें यह अंडा परोसा जा रहा है आपड हुल असे बड़ी ढ़ी जील और टीरी जील के ऊपर एक फ्लोटिंग हर्श बने विये हैं यानि वाटर भूप हर्ट है हैं ऑर यह प्यारता हुआ एक होटल है जिसमें जिसमें की बारा कम्रे हैं और बारेश तंबरे ने और यहां पर देश देश के परेतक यहां पर आते हैं और साथ ही आपके बतादों की जो यह फ्लोटिंग हर्स हैं इस पर पहले भी कारवाई हुई थी और इक्षो की मलमोत्रो गिरा जो ट्यादी गंदगी थी वो तेरी जिल में उड़ेला जा रहा थ ही और वीडियो आप देखे हैं किस तरह से अगरेटी गंगा के उपर फुले आम फ्लोटिंग हर्स के उपर शीचन लगाया गया है और शीचन में अंदा बनाया जा रहा है जो कि साफ साफ जार्मिक आस्टा को चोट पहुटाने का काम कर रही है इसको लेकर जो हर्जवाज साफु संट साफ है नोगा का डिने ऊपर आजा रही है और रही कंपनी के खिलाब अभी तक पोई कारसा की नहीं हो पाई है और यरोई दौर्स कर दोर्हा माही इस dalla क्षोण चूट पोचाही है आरे जो जिल खने स्टाव सितल में फे टेकर अभोस चैना समतिन दोर्भ करना शुरू कर दिया है और उनका कहना है कि अधुस्तानिय प्रशासन के पास जाकर